नमस्कार दोस्तों, GK Arjun sir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। Mission UGC NET/JRF exam इतिहास भाग 180 में, जिसकी परीक्षा जून में संभावित है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। और इस वीडियो का अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, आदि ग्रंथ साहब के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? कौन सा एक कथन सही नहीं है ये पूछा है इसमें। तो इसमें आंसर हो जाएगा सी, इसमें प्रायः सगुण भक्ति के संतों के पद है। क्वेश्चन नंबर दो है, मथुरा के निकट वर्तमान वृंदावन की इस रूप में पहचान की थी। तो किस रूप में पहचान की थी? तो ये पहचान की थी चैतन्य ने। आंसर होगा ए, चैतन्य। क्वेश्चन नंबर तीन है, कथन और कारण से। तो इसमें कथन है, निजामुद्दीन औलिया ने एक सूफी के, जिसने कि अपनी गुलाम दासी को रिहा कर उसे अपने हिंदू माता-पिता के पास लौटने की अनुमति दी, आचरण को अनुमोदित किया। और कारण दिया है, वह अंशरसा मुस्लिम विधि के अनुरूप था। तो इसमें ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर चार है, कथन और कारण से, अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में कीमत नियंत्रण लागू किया। और कारण दिया है, वह दिल्ली में अपने महलों के निर्माण में लगे शिल्पियों को कम मजदूरी देना चाहता था। तो ये इसमें सही है और आर इसमें गलत है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा सी, ए सही है परंतु आर गलत है। क्वेश्चन नंबर छह है, मुगल साम्राज्य में भू राजस्व निर्धारण की इकाई थी। मुगल साम्राज्य में भू राजस्व निर्धारण की इकाई क्या थी? तो ये इकाई थी परगना। आंसर हो जाएगा परगना।
क्वेश्चन नंबर सात है, मुगल प्रशासन में बख्शी होता था। तो मुगल प्रशासन में बख्शी होता था तो ये था वेतन भुगतानकर्ता एवं गुप्तचर विभाग का प्रभारी। क्वेश्चन नंबर आठ है, पक्षियों, पशुओं एवं पुष्पों के अपने चित्रांकन के लिए खास तौर पर विख्यात मुगल शैली का चित्रकार था। तो मुगल शैली का चित्रकार था मंसूर। खासतौर पक्षियों और पशुओं पुष्पों के लिए चित्र बनाता था मंसूर। क्वेश्चन नंबर नौ है, बाबर ने भारत में अपनी कौन सी परंपरा प्रचलित की? तो ये परंपरा प्रचलित की थी चौखाने वाले उद्यान, यानी उद्यान की परंपरा जो है भारत में मुगल उद्यान के नाम से विख्यात है, बाबर ने ही प्रारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर दस है, बाबर ने सन 1526 ईस्वी में भारत में मुगल शासन की स्थापना की। तो ये स्थापना की थी इब्राहिम लोदी पर विजय प्राप्त करके। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मुगलों की मनसबदारी व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन इसमें सही है। पहला इसमें अकबर ने मनसबदारी प्रथा प्रारंभ की थी। दूसरा है मनसबदारों का श्रेणीकरण उनकी जातों और सवारों के आधार पर होता था, ये भी सही है। तीसरा है मनसबदार केवल सैन्य अधिकारी होते थे, ये गलत है। यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा एक और दो इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर बारह है, मुगल काल का अकबर के समय में भारत में निर्मित सबसे बड़ा पुल है। तो भारत में निर्मित सबसे बड़ा पुल है तो वह है जौनपुर में। कहाँ पर यह पुल है? जौनपुर में। जौनपुर में है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के अध्ययन में अति महत्वपूर्ण सांख्यिकी आंकड़े देने वाला समसामयिक स्रोत है। तो समसामयिक स्रोत है आईने अकबरी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित पेशों पर विचार कीजिए। और जैसा कि मुगल लघु चित्रों एवं कोशों में विदित होता है, उपरोक्त पेशों में कौन सा पेशा मुगल भारत में मुख्यतः स्त्रियों द्वारा किया जाता था? कटाई होता था, ठीक है, बनाई, बुनाई भी है, ये भी सही है, निराई और रोपाई ये भी सही है, पत्थर कटाई एवं ईंटें एवं गारे की ढुलाई ये गलत है, यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा सी, एक दो तीन सही है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मुगल काल में जकात का आशय था। मुगल काल में जकात का आशय था, इसका आशय क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भूकर जो मुसलमानों की उपज, सॉरी, जो मुसलमानों के ऊपर उपज की दस प्रतिशत राशि लगाया गया था।
क्वेश्चन नंबर 16 है, निम्नलिखित व्यक्तियों पर विचार कीजिए जो भरतपुर राज्य से जुड़े हुए थे, वे थे। <coughs> तो वे थे सूरजमल और वदन सिंह। इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 17 है सुमिलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमिलित करते हैं। हैदराबाद की स्थापना निजामुल मुल्क, बंगाल की स्थापना अलवर्दी खां, अवध का सादत खां और ट्रावनकोर का मार्तंड वर्मन। यानी क्रम से ये सुमेलित है तो इसका आंसर हो जाएगा डी, जो 1 2 3 4 ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 18 है, यह शिकायत की कि जजिया के तहत लाखों में इकट्ठा की गई रकम का थोड़ा भी हिस्सा शाही खजाने तक नहीं पहुंचता था। औरंगजेब के शासनकाल के निम्नलिखित इतिहासकारों में से किसके द्वारा की गई ये शिकायत? तो ये की गई थी खफी खां द्वारा। आंसर होगा सी, खफी खां। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पानीपत के युद्ध में अकबर की सेना द्वारा पराजित हेमू, और उपरोक्त कथन में से कौन सा सही है, इसका कूट का आंसर देना है। तो हेमू जो है आदिल शाह सेनापति एवं मंत्री था, सही है। जन्म से व्यापारी बने थे, ये भी सही है। आगरे का सूबेदार था, ये भी सही है। सिकंदर शाह का सेनापति था, ये गलत है। यानी कि 1 2 3 इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 20 है, कथन और कारण से। अकबर का शाही इतिहासकार अबुल फजल न तो गुलामों की कीमत और न ही गुलामों के बाजार का कोई ब्यौरा देता था। कारण है अकबर ने अपने साम्राज्य में गुलाम व्यापार को रोका। तो ए और आर तो दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 21 है, शिवाजी की अश्व सेना को कहते थे। शिवाजी की अश्व सेना को क्या कहते थे? तो शिवाजी की अश्व सेना को कहता था बरगीर। बरगीर था जो राज्य की ओर से सब सामान मिलता था इसमें अश्व सेनापति को। क्वेश्चन नंबर 22 है, घसीटी बेगम, शौकत जंग, राजबल्लभ और यार लतीफ खां जानी दुश्मन थे। तो किसके ये जानी दुश्मन थे? तो ये थे सिराजुद्दौला के। क्वेश्चन नंबर 23 है, British East India company Bengal में जमींदार हो गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, गोविंदपुर, सुतानती, कलकत्ता ग्रामों के लगान की लेनदारी के बाद। क्वेश्चन नंबर 24 है, बहादुर शाह प्रथम ने नहीं किया। बहादुर शाह प्रथम ने नहीं किया, क्या नहीं किया? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, सती प्रथा का समर्थन। बहादुर शाह प्रथम ने नहीं किया क्या? सती प्रथा का समर्थन।
क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्नलिखित शक्ति गुटों में से कौन से एक में ब्रिटिश विरोधी मोर्चा 1780 था? तो ब्रिटिश विरोधी मोर्चा 1780 था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मराठे, मैसूर, बरार तथा निजाम। क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और सही कालानुक्रम में इसको कूट में चयन करना है या चुनना है। तो चलिए देखते हैं इसमें कॉर्नवालिस कोड, तो ये कोड लागू हुआ था 1793 में। नॉर्थ रेगुलेटिंग एक्ट ये हुआ था 1773 ईस्वी में। पिट्स इंडिया एक्ट ये हुआ था 1784 ईस्वी में। ये डेट है, तो इस क्रम से देख लीजिए कौन इसमें सही है। तो सबसे पहले आपका आएगा दूसरा नंबर नॉर्थ रेगुलेटिंग एक्ट यानी 2, उसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट 2 3, इसके बाद लास्ट में एक आएगा कॉर्नवालिस कोड, यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा बी, सही क्रम में है। क्वेश्चन नंबर 27 है, सन 1833 के चार्टर एक्ट में निम्नलिखित में से किस एक का उल्लेख नहीं था? तो इसमें उल्लेख नहीं था, इसका आंसर होगा सी, कंपनी के निर्देशों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई थी, जिसमें से 6 क्राउन द्वारा मनोनीत होते थे, इसका उल्लेख नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर 28 है, 18वीं शताब्दी के निम्नलिखित शासकों में से किसने कैलेंडर, सिक्का ढलाई एवं तौल तथा माप की नई पद्धति प्रचलित की, गैर कानूनी उपकरणों को हटाया, आधुनिक शस्त्रागार का निर्माण किया, रेशम उत्पादन तथा व्यापार को बढ़ावा दिया? तो वो था टीपू सुल्तान। क्वेश्चन नंबर 30 है, कथन और कारण से। कथन दिया इसमें, शाह आलम के सन 1765 के फरमान का प्रत्यक्ष परिणाम था बंगाल में दोहरी सरकार की स्थापना। और कारण दिया है 1770 का अकाल ईस्ट इंडिया कंपनी के सिताब राय और रजा खां के माध्यम से किए गए कुशासन का परिणाम था। तो देखिए ए और आर तो दोनों सही है इसमें, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है, यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा बी। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।